सबसे पहले तो सभीकुन राम राम और रादे रादे मेरा नाम आचाय नदेश्टरवाद नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ संदीब सर्मा दोस्तों आज हम आप पोचे हैं सोरो जी जो की कासगंज के जश्ट नजदीक ही है सोरो जी बिश्व बिख्यात एक प्रमुख तीर दिस्थल है हिंदूरी तीरिवाज के एसाफ से यहां पर काफी मंदिर हैं क्या क्या चीज़े खास हैं यहां पर किसलिए यह फेमस है इनी सब बातों की चर्चाज हम इस वीडियो में करेंगे तो बने रही क्या दोस्तों वीडियो में वीडियो कंटीनियू देखते रहेगा आए दोस्तों आज का व्लोग शुरू करते हैं कि दोस्तों सोरों में बारा भगवान का भगवान वारा ने जो अपनी सूड पर प्रत्वी को धारण किया था आपको याद होगा है पर न के टाइम की यह कथा है तो बारा भगवान का यहां पर एक मंदर है उसी के लिए सुड़ों बिसकली फेमस है तो बी हम सबसे पहले बारा भगवान को दरस्तन करेंगे मंदिर चल रहे और जानेंगे यहां की हिस्ट्री वग。एरा क्या क्या है और भी जो लोकल अब फुल गया ना तो अभी सीधे मंदिर चल रहे हैं वहां दर्सन करेंगे बने रहे लिए का ब्लॉग में दोस्तों यहां हमने गाड़ी खड़ी कर दी है और यह है मंदिर का एंट्रेंस गेट और इस तरफ है मंदिर जाने का रास्ता तो आएए चलते हैं मंदिर और दर्स भी दुलाइए चल दी है सफाई प्राइड है कितने वी फुल जाता है इस फुल जाता है पट उस्त जाएः नो दस बजी तक खुलेगा साम को सम का समय बेसिकली सुबह भी खुल जाता होता हुगा का पांच बज़े से ग्यारावे तक का थाइम होगा सुबह चार बज़ी तो पंडी जी से जानते हैं थोड़ा सा मंदिर की हिस्ट्री क्या है और कब-कब यहां पर विसेश कर मेला वगेरा लगता है और कब-कब भीड़वार रहती है मेरा नाम आचाय नरेश्टर गुणाय थी मैं मंदिर का सेवायत स्री वरा मंदिर का जैसे की आप बोल रहा है मेला यह हमारे इदर जो मार्क्सी का मैना होता है उस पर एक अधसी के दिन भगवान वरा का भब मेला लगता और द्वादसी के दिन भगवान की सोवा यात्रा ने इसे भी हमारे माहनूता है कि उस दिन भगवान जो खजाना होता वो नगार में बितरण होता अपने अपने घर से आते हैं और भगवान की खजाने को लेते हैं और अपने कुल्लकों में अपने काम में परसों में उसको रखते हैं जिसे भगवान उन पर विशेश किर्पा करे रहे हैं और बिसेश करके भगवान जैसे आप प्रतिमा देख रहे हैं ये भगवान की तो ये प्रतिमा भगवान की बरहा रूम में धारन भगवान विश्णू का तिप्तिय अप्तार वर्ह जो ब्रह्मा की नासका से उत्पन हुआ जब प्रत्वी को रसा तलमें हिर्णाक्स ले गया देवतो ने भगवान से प्रतिमा की व्हुद्ध का उधार करेडें हिथ तो भगवान विष्णू ने बरहा भगवान की नासका से ब्रहा अप्ताल लिया और बरहा अप्ताल लेकि भगवान समुद्र की अंदर गए और घृणाक्स से यूद्ध किया बद करने के पश्चाद का बद किया बद करने की पश्चाद भगवान ने अपनी नकम पर नाख तो सास्तरों में यह आता है कि भगवान ने को लेकर आ रहे थे जब रसातल से तो इसी सूकर छेत्र पंच्यों जनकी तीन जो तो पांच यो जनों बसा सुकर चेत्र जो है इस ही से भगवान पृतिवी को निकाला वेखवान ने सरफ पृतम पृतिवी को इस तापना इसी छेत्र में रखा पर इस से पृतिवी का प्र विश्टार हुगा गुश्का सामने आप दर्सन कर रहे हैं बारा भगवान के जिनक तो सभीकुन राम राम और रादे रादे मैं रोधेवल बस अगर बात बूमने की है तो हमारे सोरों सुकर्चेत्र में गंगाजी और यह स्री वरहा वगवान का प्रधान मंदिर जो सोरों सुकर्चेत्र का सबसे प्रधान मंदिर है यह सबसे अच्छा आपके लिए जीताराम मन्दर, स्रीभटुकनाद मन्दर., ऐसे कई यहां पर पोराडइक धरोवर हैं, यहां आप जाकर भगवान के दर्सन कर सकते हैं, वहां पर स्रीभटुकनाद मंदर में एक व्रक्ष भी जो कि सतियुक्त नाम ग्तबड, यहां पर बताते है कि जिस वक्त प्रभु ने प्रथवी का उधार किया था उसके उपरांत मातः प्रथवी को प्रभु ने स्री वरहा बगवान ने वहां पर मातर प्रद्वी को ज्यान उपदेश दिया था तो वो व्रक्ष आज भी वहां पर बिद्दमान है जिसका नाम ग्रद्वट है ऐसी काफी हमारे हैं प्राचींता है जिस सीताराम मंदिर के बारे में मैंने आपको बताया वो 920 का बना हुआ है जिसका जुण उद प्रत्वी को अपदेश भी जो भी पित्रगान अपने जो भी मनुष्य अपने पित्रों की अस्तियां मेरे वर्हा कुंड में विसरजन करता तो मेरे पूर प्रबाव से तीन दिन में वालू के करण के समान उसी जल में बिलीन हो जाएगी वाल बहुत धन्यवाद महराजी जी आपको श्री व्रहा वगवान मंदिर में जो यह है आपको गंटा दिखाई दे रहा है यह जब वह मंदिर का जिवड़ोधार नेपाल नरेश्ण ने कराया था उस वक्ते हैं फंद्रा से तालीस इसजी में में यहाँ यहाँ पर बिद्दमान किया था काफी कुराना में कर दोस्तों आज हमने आपको फयृषर को टर्रीश करने कि ज़फर करने की जादा से ज़ादा जानकारी में हमने आपको को पोटर करके बताए्येस अब्यक्यांगाु अब व्यटियोror कि लिए ञए को यह चानल के शिह नहीं किया रही इसके सितना ही, थैंक्यू सो मत, जय हिन जया भाराद!